प्रोधम कथ आमी बोली जे ब्लाद डोनेशन केम बैक्टा बने शेटा अने के आमी आतकुन होंचे छीला एबां फिक्तों से भोंचे लें जे आमादेर मुमुत बैनार्ची आमादेर मानुनिया मुख मुंत्री तार निर्देशे चारीदे के शुत्ती बिविर्न रखो मेर अनुष्ठने माध्धो में लादड़नेशन कैम्प होच्छे एबां शेटा शुत्ती महोत अनुष्ट अशंको धोन्न बाद आमी प्रोत्तेक के जानाई जागरीती शंगे आमाके एखान एन्वाइक कर बर जोन्नों आर आमी एटको बोलते पर याज़के दीन ता भिशन भालो दीन राकी बंधन बंधने शकले खुब भालो थाकुन शकल के निये थाकुन अर इरा मैंटा पैंडेमी के जोतो टा शुस्त थाका जाये भालो थाका जाये शक्की जुबीदी निशेत बेने चीक शही भाबी हमें शकल के टुबई बोलते पर याज़को जोन्नों आगामी दीने अनिक अनिक शुबेच चा एबागामी दीने दुर्गा पुजर अनिक इसके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे तो एक चीज है कि खून आपके शरीर के बाहर कभी आपके ख्यार नहीं कर सकते साइंस की इतनी आगे जाने के बाद भी इसलिए ब्लैट डोनेशन केम्स बहुत जरूरत है और इस बेंगल क्लाब कुसे फुटबॉल और क्रिकेट समय में भी अपना काम करते हैं मौलाइदा भी यहां पर लीड कर रहे हैं अच्छा है कि अपना जो थलेसेमिया पेशेंट है जिसको हर महीन एक बार ब्लड लगता है उसके लिए बहुत लोगों को सर क्या मैसेज देना चाहेंगे कितना और ब्लड रख्ट दान जो लोग कर आज सारे भारत में सारे मुल्क में इसे संप्रदाइक शक्ति की जो विद्धी हुई है यहां पर रख्टदान के महाध्यम से अब बोलना चाहते हैं कि अगर हमें कभी रख्ट लगता है तो हम किसी भी ब्लड डॉनिश्ट ब्लड केम में जाके या ब्लड वैंग में जाके कि हमको हिंदू का रख्ट दो या मुसल्मान का रख्ट लगता है यह इस रूप में से हम लोग अंदूरन कर सकते हैं थैंक्यू सुमस्ट